आज की वीडियो में हम रिव्यू करेंगे 1990 में रिलीज हुई romantic action drama movie Baaghi का, जिसके लीड रोल्स में हैं salman khan, Nagma, Shakti Kapoor, Kiran Kumar, Mohnish Bahl, अवतार गिल और बीना बनर्जी। इस फिल्म की स्टोरी का आइडिया खुद salman khan ने दिया था और इस फिल्म की कहानी लिखी है जावेद सिद्दीकी ने और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है दीपक शिवदासानी ने और इस फिल्म के प्रोड्यूसर हैं नितिन मनमोहन। कहानी की बात करें तो ये कहानी है साजन यानी salman khan की, जो इंडियन आर्मी के कर्नल का बेटा है। साजन एक कॉलेज में पढ़ता है और उसके पिता की ख्वाहिश है कि वो भी उनकी तरह एक आर्मी ऑफिसर बने, जबकि साजन के सपने कुछ और हैं। साजन को काजल नाम की लड़की यानी नगमा से प्यार हो जाता है। फिर कहानी अपना असल रुख लेती है जब पता चलता है कि काजल एक बहुत मुसीबत में है और उसे ज़बरदस्ती कोठे की वैश्या बनाया जा रहा है। और ये जानने के बाद साजन तय करता है कि वो उसे इस मुसीबत से निकाल ले जाएगा। और फिर कहानी में ट्विस्ट आता है जब साजन के पिता साजन और काजल के खिलाफ हो जाते हैं, क्योंकि वो मानते हैं कि काजल एक पेशेवर वैश्या है। और फिर शुरू होती है बेटे की बगावत अपने बाप के खिलाफ, और वो इस बेरहम दुनिया का सामना करने के लिए baaghi बन जाता है और ठान लेता है कि वो अपने प्यार को बचा के रहेगा। अब इसके आगे फिल्म की कहानी क्या रहती है इसका पता आप फिल्म देखकर लगा सकते हैं। अब बात करें डायरेक्शन की तो डायरेक्टर दीपक शिवदासानी का काम काबिल तारीफ़ है और इसी वजह से baaghi फिल्म की डायरेक्शन में हमें कोई कमी नज़र नहीं आएगी। स्क्रीन प्ले की बात करें तो फिल्म का स्क्रीन प्ले बहुत बारीकी से लिखा गया है, जिसकी बदौलत ऑडियंस फिल्म के शुरू से एंड तक जुड़ी रहती है। फिल्म के डायलॉग्स भी शानदार हैं और फिल्म का म्यूज़िक तो बहुत ही लाजवाब है और इस फिल्म के गाने ऑडियंस को हद से ज़्यादा पसंद आए थे। ख़ास तौर पे मशहूर गाना चांदनी रात है, जो आज भी लोग बहुत शौक से सुनते हैं। अब बात करें एक्टिंग परफॉर्मेंस की तो हम सभी जानते हैं कि salman khan अपनी शुरुआती फिल्मों में कुछ ज़्यादा ही हार्ड वर्किंग के साथ परफॉर्म करते थे और इसी वजह से उनका हर किरदार काफ़ी इम्पैक्टफुल लगता था और इस फिल्म में भी उन्होंने काबिल तारीफ़ काम किया है और ये परफॉर्मेंस उनके कैरियर की one of the finest performances में से एक है। नगमा की बात करें तो उन्होंने भी अपना किरदार बहुत अच्छे से निभाया है और वो अपने इस किरदार में काफ़ी रियल लग रही थीं। इसके अलावा फिल्म की बाकी कास्ट ने भी अपना अपना रोल बहुत ही शानदार तरीके से निभाया है। अब बात करें इस फिल्म के बजट और बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की तो इस फिल्म को 21 दिसंबर 1990 को रिलीज़ किया गया था और इस फिल्म का बजट 2 करोड़ के आसपास रखा गया था और इस फिल्म ने इंडिया में 4 करोड़ का कलेक्शन किया था और इस फिल्म ने वर्ल्ड वाइड में 7 करोड़ 50 लाख का कलेक्शन किया था और ये फिल्म हिट साबित हुई थी। देखा जाए तो baaghi एक वेल डायरेक्टेड मूवी है जो मैं आप सबको रेकमेंड करूंगा। आप सब भी इस मूवी को ज़रूर देखिएगा। इस फिल्म में कमाल की कहानी के साथ साथ आपको salman khan की दमदार परफॉर्मेंस भी देखने को मिलेगी।